sciatica या गृध्रसी, आजकल हम देखते हैं कि sciatica की problem दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है और कई बार हम लोग समझ ही नहीं पाते हैं कि ये जो टांग का दर्द है ये किस वजह से है। तो ayurveda मतानुसार या आधुनिक मतानुसार ये sciatica और गृध्रसी क्या है, क्यों होती है, हम इससे कैसे बच सकते हैं, आइए आज हम इस वीडियो में जानें इसके डाइट के बारे में, इससे रिलेटेड exercises के बारे में और इससे रिलेटेड ट्रीटमेंट के बारे में। sciatica के विषय में जब हम बात करते हैं कि sciatica होता क्यों है, तो जो sciatica nerve है उसके पाथवे के बारे में हमें देखना पड़ेगा। और अकॉर्डिंग टू ayurveda यदि हम बात करें तो आचार्य चरक ने चिकित्सा स्थान में वात व्याधि प्रकरण में इसके लक्षण बताते हुए कहा कि स्फिक पूर्वा कटिपृष्ठो रुजानुजंघा पदम क्रमात्, अर्थात स्फिक पृष्ठा ये जो व्याधि है हमारी, ये बटक रीजन से प्रारंभ होकर के फिर इसका पेन जो है वो बैक में जाता है और कमर में जाता है। उसके पश्चात ये पेन हमारा लोअर लिम्ब की तरफ रेडिएट होता है। तो पहले हमारी ये problem कमर की तरफ बनेगी और उसके बाद ये पेन हमारा पैर की तरफ या लोअर लिम्ब की तरफ जाता है। जो बेसिकली इसका कारण है sciatica होने का, वो है वात में डिसबैलेंस होना। जब हमारे शरीर में वायु डिसबैलेंस हो जाती है या हम कहें कि वायु के साथ कफ दोष का भी अनुबंध हो जाता है या वो उसमें मिक्स हो जाता है, तब जाकर के sciatica की problem क्रिएट होती है। क्योंकि कई बार लोग ये नहीं समझ पाते हैं कि ये जो हमें पैर में दर्द हो रहा है वो किस कारण से है, जिसका सबसे बड़ा कारण है हर्निएटेड या स्लिप डिस्क होना। आजकल हम बहुत ज़्यादा सुनते हैं कि इसको स्लिप डिस्क हो गई या और भी कई कारण हम देखते हैं जिसकी वजह से sciatica हो सकती है। तो उन कारणों को जानने से पहले आइए हम पहले सबसे पहले इसका थोड़ा सा sciatica nerve को समझते हैं कि ये हमारे शरीर में कहाँ से कहाँ तक मूव करती है। sciatica nerve हमारे शरीर की सबसे मोटी नर्व है जो कि पांच पार्ट से मिलकर बनती है। इसमें से कि दो पार्ट हमारे लंबर रीजन से आते हैं और तीन पार्ट हमारे सैक्रल रीजन से। जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे हैं कि ये पांचों भाग जुड़ कर के नीचे की तरफ हमारे लोअर लिम्ब में एक मोटी सी वेन को, मोटी सी नर्व को बना देते हैं, जिसको हम कि sciatica nerve कहते हैं। यही कारण है कि जिस समय हमें कोई इंटरवर्टिब्रल डिस्क में हमारी इंजरी होती है तो हमारे बैकएक की problem बढ़ती है और उसी से sciatica की नर्व का कंप्रेशन भी होने के चांसेस रहते हैं। इसके अलावा जो और दूसरे कारण देखे गए हैं sciatica नर्व इंजरी के, वो है यदि आप सीडेंट्री लाइफस्टाइल को फॉलो करते हैं या अधिकतर लेट करके काम करते हैं या बहुत देर तक कई बार खड़े रहते हैं एक ही पोस्चर में, तब भी हमारी नर्व कंप्रेश कंप्रेशन होने के चांसेस रहते हैं। या फिर वो लोग जो कि बहुत ज़्यादा नर्म और गुदगुदे बिस्तरों पर आराम करते हैं या फिर ओवरवेट होते हैं, तो वो वज़न उनके घुटनों पर और लोअर लिम्ब पर पड़ता है, जिसकी वजह से कई बार नर्व का कंप्रेशन हो जाता है। एक और बहुत महत्वपूर्ण कारण देखा गया है कि जो लोग अचानक कभी झटके से कोई वज़न उठा लेते हैं या सरका देते हैं, या फिर जो जिमर्स होते हैं वो कई बार एक्सरसाइज करते समय हैवी वेट जिस समय उठाते हैं उसकी वजह से भी sciatica नर्व का कंप्रेशन हो जाता है। एक चीज़ और है कि कई लोग अपनी एक पर्टिकुलर साइड में ही वॉलेट को रखते हैं, तो यदि आप राइट साइड में ही लगातार वॉलेट रख रहे हैं तो भी उससे नर्व कंप्रेशन के चांसेस रहते हैं, तो आपको अपनी साइड चेंज करते रहनी चाहिए। अब बात आती है कि किस प्रकार के आहार का या किस प्रकार की डाइट का हमें sciatica से बचने के लिए सेवन करना चाहिए, या फिर हमें sciatica हो गई है तो हमें कौन सी डाइट लेनी चाहिए। इसके लिए सबसे अच्छा है कि आप न्यूट्रिशनल और बैलेंस्ड डाइट लें, और स्पेशली जो हमारी वात शामक औषधियाँ हैं या वात शामक जो डाइट है उसको अपने दिनचर्या में इंक्लूड करें। अब कौन सी डाइट ऐसी है कि जिससे sciatica बढ़ेगी, तो इसके लिए आपको चना, राजमा, लोबिया, मटर, केला, इस तरीके की चीज़ों को अपने भोजन में इंक्लूड नहीं करना है, इनको नहीं खाना है। और ये जैसे आपकी आलू है, अरबी है, जिमीकंद है, इस प्रकार के भोजन को भी छोड़ देना है। आप क्या ले सकते हैं अधिक मात्रा में? आप पालक का सूप ले सकते हैं, गाजर का सूप ले सकते हैं और साथ में हल्दी मिला हुआ दूध भी प्रयोग में ला सकते हैं, क्योंकि हल्दी अपने आप में एंटी इन्फ्लेमेटरी है। वो हमारी जितनी भी टिश्यूज़ हैं या जो नर्व में स्वेलिंग है या इन्फ्लेमेशन है उसको दूर करने में हमारी मदद करती है। और दूसरा, डाइट के साथ साथ ज़रूरत है कुछ ना कुछ व्यायाम की। तो आइए अब आगे हम आपको बताते हैं कि कौन-कौन से व्यायाम करके आप अपने sciatica के पेन को इम्प्रूव कर सकते हैं। इस एक्सरसाइज में आप अपने एक पैर को 30 टू 60 डिग्री तक ऊपर उठाएं और वापस नीचे लाएं। यही प्रक्रिया दूसरे पैर से करें। दोनों पैरों से आप 10-10 बार इस प्रोसेस को करें और उसके बाद दोनों पैरों को एक साथ ऊपर उठा करके 30 टू 60 डिग्री तक रोकें और फिर वापस लाएं। यही सेम एक्सरसाइज आप बैक में लेट करके भी अपने दोनों पैरों से कर सकते हैं। कोशिश करें कि जो भी एक्सरसाइज कर रहे हैं उनको 10-10 बार रिपीट करें।
फिर तीसरी एक्सरसाइज आप करेंगे साइड लेग रेजिंग, जिसमें आप साइड में लेट करके अपने एक एक पैर को ऊपर उठाएंगे और फिर नीचे लाएंगे। ब्रीदिंग हमारी सामान्य रहेगी। चौथे एक्सरसाइज जो हम करते हैं वो है भुजंगासन, जो हमारी इंटरवर्टिब्रल डिस्क के लिए लाभदायक है। इसमें आप शोल्डर के पास अपने दोनों हाथ रख के अम्बिलिकस तक ऊपर उठने की कोशिश करें और सांस छोड़ते हुए वापस आएं और हाथों को पीछे की तरफ ले जा करके सीधे बैठने की भी कोशिश करें। चूँकि ये व्याधि वात की वृद्धि के कारण हो रही है या डिसबैलेंस के कारण हो रही है, और वात हमारे शरीर में तभी बनता है जब हमारे शरीर में आम की उत्पत्ति होती है। आम माने जब हमारे शरीर में टॉक्सिन्स एक्यूमुलेट हो जाते हैं। तो उन टॉक्सिन्स को एक्यूमुलेशन से रोकने के लिए हमें क्या करना है, हमें अपने आम का शोधन करना है। इसका मतलब कि यदि आपका पेट साफ रहेगा, आपका मोशन क्लियर होगा मॉर्निंग में, तब आपको इस प्रकार की कोई भी वात व्याधि होने की संभावना बहुत कम होगी। तो मल शोधन के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप रात को एक चम्मच त्रिफला चूर्ण का इस्तेमाल कर सकते हैं गर्म पानी के साथ, या फिर यदि किसी को जल्दी ही आ, मल शोधन हो जाता है या बहुत जल्दी कॉन्स्टिपेशन नहीं होता है, तो वो लोग रात को सोते समय मुनक्का का प्रयोग भी कर सकते हैं। पंद्रह से बीस मुनक्का वो दूध के साथ बॉईल कर लें और उसको चबा करके दूध को ऊपर से पी लें। तो उस कंडीशन से भी क्या होता है कि सुबह को आपको कब्ज़ की शिकायत नहीं होगी। दूसरी चीज़ क्या आती है कि मल शोधन के साथ साथ हम sciatica के रोगियों में पंचकर्म चिकित्सा भी प्रदान करते हैं। पंचकर्म के लिए आप ऐसे रोगी धारा का प्रयोग कर सकते हैं जिसमें हम वात शामक औषधियों का एक पर्टिकुलर उनके उस जगह पर, उस प्लेस पर जहाँ पेन है वहाँ पर उनको धारा देते हैं। इसके अलावा बालू या जो सैंड होती है उससे स्टीमिंग करते हैं, जिसको हम Baluka Sweda बोलते हैं, या फिर आप bolus massage भी कर सकते हैं जिसमें हम लोग वात शामक औषधियों को या हर्ब्स को लेकर के उसकी पोटली बना करके वातशामक तेल से ही उसकी सिकाई करते हैं। यदि किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा सीवियर पेन है या नर्व कंप्रेशन बहुत ज़्यादा है तो उसमें Agni karma का भी आचार्यों ने वर्णन किया है, जिसको आजकल हम कहते हैं थर्मल माइक्रो कॉटराइजेशन। Agni karma का फ़ायदा यह है कि एक या दो सिटिंग में ही उस पेशेंट को 80 से 90 परसेंट तक रिलीफ मिल जाता है। तो आप अपने किसी भी नज़दीकी चिकित्सक से इस विषय में परामर्श ले सकते हैं या आप चाहें तो भविष्य में हमसे भी संपर्क कर सकते हैं। अब दूसरी बात आती है कि क्या हम घर में भी कोई ऐसी औषधियाँ इस्तेमाल कर सकते हैं जो हमारे sciatica के पेन को कम करें। तो इसके लिए आपने घरों में देखा होगा कि अधिकतर घरों में हर सिंगार का पौधा होता है। हर सिंगार के पौधे की खासियत यह है कि वो एक तरफ से चिकना होता है उसका पत्ता और दूसरी तरफ से खुरदुरा होता है। तो इस पत्ते को आप ले लीजिए, ऐसे आठ या दस पत्ते लेकर के आप उसे दो ग्लास पानी में बॉईल होने के लिए रख दें और आधा गिलास जब वो रह जाए, उसका काढ़ा बन जाए, तो उस हर सिंगार के क्वाथ का आप सुबह खाली पेट सेवन करें और शाम को खाना खाने से एक घंटे पहले आप उसका सेवन कर सकते हैं। दूसरा, इसके साथ साथ आप एरंड तेल लेकर के उससे अपने जो आपका पार्ट है, लोअर जॉइंट है, आपका लोअर लिम्ब है, जहाँ पे आपको पेन है, वहाँ पर आप मसाज कर सकते हैं और सिकाई भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप और क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आइए अब आपको एक वातशामक तेल का बनाने की विधि भी बता दें, क्योंकि हर एक के पास ज़रूरी नहीं है कि मार्केट जाने का टाइम हो और वो एरंड तेल या महानारायण तेल ऐसे ला पाए। तो आप घर में भी अपने तेल प्रयोग कर सकते हैं तेल को बना करके। इसके लिए आपको क्या लेना है आप नोट कर लें। तिल का तेल ले लें हंड्रेड एम एल, उसके साथ आप 10 ग्राम के लगभग अजवाइन डाल लें, उसमें 10 ग्राम लहसुन उसके अंदर डाल लीजिए और 10 ग्राम के लगभग आप उसमें मेथी दाना डाल सकते हैं। और अब इस तेल को हमें क्या करना है, अच्छे से गर्म कर देना है। जब वो थोड़ा गर्म हो जाए, अब आपको लगे कि मेथी दाना और अजवाइन उसमें भुन गई है, उसके बाद उसे तीन से चार घंटे आप पड़ा रहने दीजिए। क्योंकि ये जितनी भी औषधियाँ हैं हमारी, अजवाइन, मेथी, तिल का तेल, ये सब या लहसुन वात शामक प्रकृति की हैं और जब आप इस तेल से मालिश करते हैं तो आपको डेफिनेटली रिलीफ आएगा। sciatica की problem को दूर करने के लिए आप एक वात शामक चूर्ण भी बना सकते हैं। उसकी विधि इस प्रकार है कि आप अश्वगंधा ले लीजिए, निर्गुंडी का चूर्ण ले लीजिए, साथ में गिलोय चूर्ण ले लीजिए और एरंड का चूर्ण ले लीजिए। ये चारों चीज़ें आपको किसी भी पंसारी की दुकान पर या किसी भी आयुर्वेदिक दवाओं की दुकान पर आसानी से मिल जाती हैं। तो अश्वगंधा, निर्गुंडी, गिलोय और एरंड, इन चारों को समभाग में मिला करके आप एक एयर टाइट कंटेनर में रख दें और उसकी एक एक चम्मच मात्रा सुबह शाम आप शहद मिला करके सेवन कर सकते हैं। और यदि डायबिटिक पेशेंट है तो वो बिना शहद के उसको गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। तो ये भी आपकी वात का शमन करेंगी। और आइए अब आपको एक वात शामक चाय भी बता दें, क्योंकि हम सुबह सुबह उठ करके चाय भी पीते हैं, तो उसके लिए बहुत आसान तरीका है। आप मेथी दाना ले लीजिए, रात को आप उसे एक चम्मच मेथी दाना भिगो दीजिए, साथ में दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए, सुबह को जो भीगे हुए मेथी दाने हैं उनको आप उसके पानी के अंदर जिसमें भिगो के रख रहे हैं उसी में ही दालचीनी को क्रश करके डाल दें, चौथाई चम्मच हल्दी डाल दें उसमें और थोड़ी सी काली मिर्च, इसको डाल करके आप उसे हल्का सा बॉईल कर लें। बॉईल होने के बाद उसे छान दें और यदि आपको आवश्यकता लगती है तो आप उसमें शहद डाल सकते हैं और थोड़ा सा सेंधा नमक, एक चुटकी भर उसमें आप सेंधा नमक डालिए, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं सेंधा नमक हमारे कफ का विलयन करता है और बाकी चीज़ें जो हैं हमारी मेथी, दालचीनी, ये भी हमारी वात का शमन करने के साथ साथ हमारे टिश्यूज़ के इन्फ्लेमेशन को भी कंट्रोल करती हैं। तो ये चाय आप बना करके सुबह सुबह सेवन कर सकते हैं। साथ में आप मसाज करें और वात शामक चूर्ण का भी इस्तेमाल करें। तो आशा करती हूँ कि ये एक्सरसाइजेज़, जो डाइट है और कुछ औषधियाँ, ये आपको ज़रूर फ़ायदा देंगी। लेकिन यदि फिर भी आपका दर्द सही नहीं हो पा रहा है या आपको ज़्यादा परेशानी हो रही है तो आप अपने नज़दीकी चिकित्सक से ज़रूर परामर्श लें। तो मेरे ख्याल से ये वीडियो आप सभी के लिए लाभदायक सिद्ध होगा। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो उसे अवश्य लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।